साथियों नमस्कार, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल, राधे राधे। आप सभी का टारगेट विद Parth में स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग घटनासार मैगजीन में जितनी भी चर्चित नियुक्तियां हैं, व्यक्ति हैं और जो समितियां हैं, उन सबको तैयार करेंगे आसान तरीके से और चीज़ों को जोड़कर समझने का प्रयास करेंगे। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। सबसे पहले उमा शेखर, दोस्तों यूनिड्रॉइट का जो काउंसिल है उसमें इनको सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया है। यूनिड्राइट जो है दोस्तों यूएन का अंग है जिसका हेडक्वार्टर रोम में है। जितने भी प्राइवेट लॉ होते हैं, जैसे संस्थाएं वगैरह जो होती हैं, जो प्राइवेट लॉ होते हैं, उनकी जो हेड बॉडी है वो यूनिड्राइट है। हेडक्वार्टर इसका रोम में है। रोम में और किसका हेडक्वार्टर है दोस्तों? फाओ का, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर भी रोम में है। रोम इटली की राजधानी है। एम एस स्वामीनाथन आप सब जानते हैं, भारत में इनको हरित क्रांति का जनक कहा जाता है। इन्होंने मैक्सिको और भारत के जो पंजाब राज्य में बीज थे गेहूं के, दोनों को मिलाकर एक विशेष प्रजाति के गेहूं की प्रजाति तैयार की, जिसने भारत में हरित क्रांति की नींव रखी। ज़्यादा उत्पादन जो है उस गेहूं का हुआ। इनका पूरा नाम है दोस्तों मनो मनकोम्बु संबाशिवन स्वामीनाथन। पद्म भूषण, पद्म विभूषण और पद्मश्री तीनों जो पुरस्कार हैं इनको मिल चुके हैं। इसके साथ ही टाइम मैगजीन ने 20 एशियाई प्रभावशाली लोगों की जो सूची बनाई थी, लिस्ट जारी की थी, उनमें इन्हें भी चुना था एम एस स्वामीनाथन को। और इनकी एक बिटिया है सौम्या स्वामीनाथन। सौम्या स्वामीनाथन वो भी अक्सर चर्चा में रहती हैं। वो पहले यूएनओ में भारत की स्थायी प्रतिनिधि हुआ करती थी। जीसी मुर्मू दोस्तों, गिरीश चंद्र मुर्मू, डब्ल्यू एच ओ का बाहरी लेखा परीक्षक इनको दूसरी बार बनाया गया है। डब्ल्यू एच ओ दोस्तों हेडक्वार्टर इसका जेनेवा में है और 7 अप्रैल 1948 को इसकी स्थापना हुई थी, इसीलिए 7 अप्रैल को स्वास्थ्य दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो बाहरी लेखा परीक्षक इनको नियुक्त किया गया है। इससे पहले ये यूएनओ में भी लेखा परीक्षक रह चुके हैं। राहुल मिश्रा ये फैशन डिजाइनर हैं, कहाँ के? इंडिया के। फ्रांस का सेवलियर डांस एल प्रतीक चिन्ह इन्हें प्रदान किया गया फैशन के क्षेत्र में इनके विशिष्ट योगदान के लिए। तो जहाँ पर सेवलियर लगा मिल जाए जिस भी पुरस्कार में, तो समझ जाइएगा कि वो फ्रांस का है। इससे पहले इनको अंतर्राष्ट्रीय बूल मार्क पुरस्कार प्रदान किया गया था और यह पुरस्कार प्राप्त करने वाले ये पहले भारतीय थे।
मनीषा पाड़ी दोस्तों इंडियन एयरफोर्स में स्क्वाड्रन लीडर हैं। इनको देश की पहली महिला aide de camp aide de camp जो है बनने का अवसर प्राप्त हुआ है। किसका? मिजोरम के राज्यपाल, आरपी का मतलब राज्यपाल हैं, नाम क्या है? हरि बाबू। उनका इनको एड डी कैंप बनाया गया है। सेना का अधिकारी जो है विशेष रूप से किसी विशिष्ट व्यक्ति की सहायता के लिए जब नियुक्त किया जाता है तो उसको एड डी कैंप कहते हैं। ऐसे ही दोस्तों एड डी कैंप की नियुक्ति जो है राष्ट्रपति के लिए भी की जा सकती है। तो राष्ट्रपति के लिए संभवतः छः एड डी कैंप रखने की जो है आज़ादी प्राप्त है या फिर अधिकार है। पायल छाबड़ा हरियाणा की हरियाणा की हैं, सेना में मेजर हैं। इनको पैरा स्पेशल फोर्सेज के लिए प्रोबेशन एक विशेष प्रकार की प्रतियोगिता है, पास करने वाली ये इंडिया की पहली एफ का मतलब फीमेल आर्मी सर्जन बनी है। राजकुमार राव, वही मेरी शादी में जरूर आना वाले, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने इनको राष्ट्रीय आइकन नियुक्त किया है, याद रखिएगा। और 25 जनवरी 1950 को ईसीआई की स्थापना हुई थी, इसीलिए 25 जनवरी को जो है राष्ट्रीय मतदाता दिवस के रूप में मनाया जाता है। अक्षता कृष्णा मूर्ति नासा में मार्स रोवर मिशन को ऑपरेट करने वाली पहली भारतीय बनी है, याद रखिएगा। नासा की स्थापना हमारे डीआरडीओ के साथ ही हुई थी, कब? उन्नीस सौ अट्ठावन में। हेडक्वार्टर इसका वाशिंगटन डीसी में है। हेमंत बिस्वा आप सभी जानते हैं असम के सीएम हैं। सिंगापुर का इनको ली कुआन यू पुरस्कार प्रदान किया गया शांति और सुरक्षा में विशिष्ट योगदान देने के लिए। इनसे पहले पूर्व में जो योजना आयोग था उसके उपाध्यक्ष थे मॉन्टेक सिंह अहलूवालिया, इनको भी यह पुरस्कार प्राप्त हो चुका है। और मामा जैसे मुख्यमंत्रियों को भी पुरस्कार प्राप्त हो चुका है, लेकिन अभी आपको हेमंत बिस्वा शर्मा को याद रखना है। फातिमा बीबी दोस्तों सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज थीं। कोल्लम में, कोल्लम कहाँ है? केरला में, वहाँ पर इनका निधन हो गया। जन्म इनका केरल में हुआ था। इससे पहले ये राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की सदस्य रह चुकी हैं। तमिलनाडु की टीएमडी की पूर्व राज्यपाल, आरपी का मतलब राज्यपाल रह चुकी हैं। मनोहर सिंह गिल पूर्व मुख्य सूचना आयुक्त दोस्तों उन्नीस सौ छियानवे से 2001 के बीच में रहे हैं। अभी चर्चा में क्यों रहे? क्योंकि इनका निधन हो गया है। पद्म विभूषण पुरस्कार होल्डर रहे हैं और ये कांग्रेस सरकार में मंत्री भी रहे हैं। एक क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है जो इन्होंने नहीं दिया है कि ये किस क्रम के सीईसी थे, तो ग्यारहवें क्रम के थे, याद रखिएगा।
पहले कौन थे? सुकुमार सेन। पहली महिला दोस्तों रमा देवी, सीईसी, ये भी याद रखिएगा। शेख हसीना पश्चिम बंगाल, माफ़ कीजिएगा, बांग्लादेश की पीएम हैं। टाइम मैगजीन जो है उसने अपनी कवर स्टोरी पेज पर इनको स्थान दिया है। वहाँ की शांति, व्यापार, सुरक्षा इत्यादि में इनके योगदान के लिए इनको अपनी कवर स्टोरी पेज पर जगह दी है। ठीक है, चूँकि हसीना है तो हसीनाओं को जो है सबके सामने रखा जाता है, तो ऐसे मान के चलिए कि इसको जो है पहले पेज पर रखा गया है। इसको अन्यथा मत लीजिएगा, केवल याद करने के लिए बता रहा हूँ। अंशुमान झिंगरन, कैसे याद रखना है? अंशुमान झिंगुर, ठीक है, ये तैराक हैं। इस झिंगुर ने इंग्लिश चैनल को सबसे कम उम्र में पार करके गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड जो बुक है उसमें अपना नाम ऐड करवाया है। जियार्जियो नेपाली, ठीक है, इटली के पूर्व राष्ट्रपति हैं, ठीक है। और जियार्जिया मेलानी दोस्तों, इनको तो खूब जान रहे होंगे, इटली की प्रधानमंत्री, ठीक है। तो ये पूर्व राष्ट्रपति थे तो इनका निधन हो गया है। तो जियार्जियो को जियार्जिया से जोड़ के याद रखिएगा, चाहे तो जियार्जिया नेपाली पढ़िएगा और चाहे नेपाली तो नहीं है, थोड़ा सा हट के नाम है, लेकिन आपको याद रहे इसलिए मैंने यहाँ पर नेपाली कर दिया है, जियार्जिया नेपाली। तो जियार्जिया नेपाली, नेपाली आपको जियार्जिया मेलानी से याद रहेगा। आलोक शर्मा दोस्तों पूर्व आईपीएस हैं। एसपीजी जो मोदी जी की सुरक्षा में ग्रुप रहता है उसका इनको हेड नियुक्त किया गया है। बिशन सिंह बेदी दोस्तों भारतीय क्रिकेटर थे, स्पिनर थे, इनका निधन हो गया है, पद्मश्री होल्डर थे। हितेश मकवाना, इनको भारत का महासर्वेक्षक नियुक्त किया गया है। एस एस बद्रीनाथ, शंकर नेत्रालय एक अस्पताल है जो गरीबों और जो वंचित हैं उन सब का निःशुल्क इलाज करता है, संस्थापक हैं। और क्रॉस का मतलब ये नहीं रहे, पद्मश्री, पद्म भूषण और बीसी राय पुरस्कार होल्डर हैं। याद रखिएगा, बीसी राय पुरस्कार विज्ञान वैज्ञानिक क्षेत्र में जो है विशिष्ट उपलब्धियों के लिए दिया जाता है। बद्रीनाथ। कंचन देवी दोस्तों, कंचन का मतलब होता है सोना, और ये सोना कहाँ पहुंच गया जाके? वनों में। तो भारतीय वानिकी अनुसंधान शिक्षा परिषद की पहली महिला महानिदेशक के रूप में इनको नियुक्त किया गया है। तो जो कंचन था वो अब वनों में पहुंच गया, ऐसे याद रखिएगा। और बात करें भारतीय वानिकी अनुसंधान शिक्षा परिषद की, तो हेडक्वार्टर इसका डीडीएन देहरादून में है।
सुब्रत राय दोस्तों सहारा कंपनी आप सभी जानते हैं, उसके संस्थापक थे, अब निपट गए हैं। हीरा लाल, हीरा लाल जो है वो नए मुख्य सूचना आयुक्त, मुख्य सूचना आयुक्त नियुक्त किए गए हैं। ये पहले दलित हैं, इस पद को ग्रहण करने वाले ये पहले दलित हैं। द्रौपदी मुर्मू ने इनको शपथ ग्रहण करवाई। तो यदि पूछ लिया जाए कि मुख्य सूचना आयुक्त को शपथ ग्रहण कौन कराता है, तो राष्ट्रपति कराते हैं। महुआ मोइत्रा को बड़े चश्मों वाली और बहुत ही फिट महिला नेत्री हैं। कैश फॉर क्वेरी क्या होता है दोस्तों? पैसे लेकर सवाल पूछना। किस सदन की नेता थी? तो लोकसभा की थी, वहीं से इनको निष्कासित कर दिया गया है, निलंबित नहीं निष्कासित किया गया है। कहाँ से सांसद थी? तो कृष्णानगर। कृष्णानगर कहाँ है? पश्चिम बंगाल। किस पार्टी से थी? तो टीएमसी, खेला होबे वाली पार्टी टीएमसी से थी। एथिक्स कमेटी ने इन पर आरोप सिद्ध किए हैं। एथिक्स कमेटी ने जो जनरल एथिक्स है उसका उल्लंघन का इनको दोषी पाया और उस कमेटी के अध्यक्ष कौन है ये भी पूछ लिया जा सकता है, पूछा जा सकता है, विनोद कुमार। तो इनको जो है निष्कासित कर दिया गया। रघु श्रीनिवासन दोस्तों बी आर ओ ब्रो के नए महानिदेशक। ब्रो मतलब बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, हेडक्वार्टर इसका नई दिल्ली में है, किसी सीमावर्ती क्षेत्र में नहीं है। काम करता है ये जो हमारा बॉर्डर है वहाँ पर सड़कों और जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसका काम करता है, लेकिन इसका हेडक्वार्टर अपने यहाँ दिल्ली में है। श्रीनिवासन। निखिल डे दोस्तों राजस्थान के आरटीआई कार्यकर्ता हैं। आरजे का मतलब राजस्थान। अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी चैंपियन पुरस्कार इनको दिया गया है। कहाँ का? यूएसए का। जो सरकारी योजनाएँ हैं उनमें जो भ्रष्टाचार है उस भ्रष्टाचार को इन्होंने उजागर किया, तो इसीलिए यूएसए ने इनको अपने यहाँ का भ्रष्टाचार विरोधी चैंपियन पुरस्कार प्रदान किया है। मजदूर किसान शक्ति संगठन जो कि राजस्थान में रहा है उसके सह संस्थापक भी थे। तो यदि पूछ लिया जाए कि भ्रष्टाचार विरोधी चैंपियन पुरस्कार किसे दिया गया है, तो निखिल डे। अरिंदम बागची, अरिंदम, अरिंदम बागची दोस्तों यूएनओ के जिनेवा कार्यालय में राजदूत या फिर स्थायी प्रतिनिधि नियुक्त किए गए हैं। इन्होंने दोस्तों इंद्रमणि, इंद्रमणि पांडे का स्थान ग्रहण किया है। और जो इंद्रमणि पांडे थे वो यहाँ से उठकर कहाँ पहुँच गए? BIMSTEC, B I M T E C, BIMSTEC, BIMSTEC के नए महासचिव बनाए गए हैं। रंगनाथ माधवन, आप सभी जानते होंगे आर माधवन, तन्नू वेड्स मन्नू वाले शर्मा जी, उनको भारतीय फिल्म टेलीविजन संस्थान जो कि कहाँ है? पुणे में, पुणे कहाँ है? महाराष्ट्र में, उसका इनको अध्यक्ष बनाया गया है। और हाल ही में इनकी फिल्म रॉकेटरी जो है उसको भी पुरस्कृत किया गया है। अच्छी फिल्म है, मौका मिले तो देखिएगा, अभी तो कतई मत देखिएगा, पेपर निपटा लीजिएगा उसके बाद देखिएगा। राजेश नाम्बियार, अब फिर कहता हूँ दोस्तों, अपने दिमाग अपने मस्तिष्क की संसद में राष्ट्रीय आपात, अपनी जो बाहरी वृत्तियां हैं उन पर लगाने का एक बिल पारित कराइए और लगा दीजिए राष्ट्रीय आपात। राष्ट्रीय आपात में आर्टिकल जो 19 है वो स्वतः निलंबित हो जाता है। खाने, घूमने फिरने, व्यापार करने, इन सब की जो आबादी, जो आज़ादी रहती है वो निलंबित हो जाती है। तो एकदम कमरे में टेबल के नीचे बल्ब लगाइए और बैठिए कुंडली मार के, लगातार लगे रहिए। करंट अफेयर्स को एकदम रगड़ दीजिए बढ़िया से। राजेश नाम्बियार दोस्तों नैसकॉम के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं। नैसकॉम क्या है? आईटी कंपनियों का एक संगठन है नैसकॉम। अक्सर पूछ लिया जाता है नैसकॉम और फिक्की। क्यू डांगू दोस्तों नाम से ही जाहिर हो रहा है कि कोई चाइनीज ही होंगे, आंगू डांगू ये सब फांगू सांगू सब वहीं के होते हैं। फाओ के नए महानिदेशक चुने गए दोबारा। फाओ दोस्तों ऊपर भी बता चुका हूँ, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन जो है कहाँ है हेडक्वार्टर इसका? रोम में, चाइना का है क्यू डांगू। राकेश पॉल जो है आईसीजे इंडियन कोस्टल गार्ड के 25वें महानिदेशक नियुक्त किए गए हैं। एपी शाही राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग का इनको अध्यक्ष बनाया गया है। भार्गव दास को एशियन डेवलपमेंट बैंक का उपाध्यक्ष बनाया गया है। एडीबी का हेडक्वार्टर दोस्तों कहाँ है? मनीला में, ये भी याद रखिएगा, मनीला फिलीपींस की राजधानी है। और यहीं पर दोस्तों रेमन पुरस्कार वितरित किए जाते हैं और इस बार रवि कन्नन को यह पुरस्कार दिया गया है। दिया तो और भी कई लोगों को, लेकिन भारत से रवि कन्नन हैं। शांता कुमार दोस्तों पीटीआई का press press trust of India का इनको नया अध्यक्ष बनाया गया है। कैसे याद रखना है? शांता मतलब शांति की बात करता है और भारतीय मीडिया जो है, जो ज्वलंत मुद्दे हैं जिन पे लगता है कि सरकार घिर रही है तो उस मामले पर शांत है, तो ऐसे जोड़ के याद रखिएगा, शांता शांत रहने की बात करते हैं, मतलब भारतीय मीडिया को शांत रहने की बात करते हैं, बात कहते हैं, ऐसे याद रखिएगा। प्रीति अगलायम आईआईटी मद्रास दोस्तों, जिसने जंजीबार, कहाँ है जंजीबार? तंजानिया में, तंजानिया में, जो कि लौंग के लिए प्रसिद्ध है, वहाँ पर जो कैंपस है आईआईटी मद्रास का, उसमें इनको पहली महिला आई फर्स्ट एफ का मतलब है फीमेल निदेशक नियुक्त किया गया है। रवि सिन्हा दोस्तों रा, रा से रवि और रा से रा के हेड नियुक्त किए गए हैं। रा आप सभी जानते हैं इंडिया की खुफिया एजेंसी होती है, रिसर्च एंड एनालिसिस विंग इसकी फुल फॉर्म होती है। यदि पूछ लिया जाए पाकिस्तान की तो वो है आईएसआई।
खुफिया एजेंसी पाकिस्तान की आईएसआई है। सनमुग रत्नम दोस्तों सिंगापुर के नए आरपीटी का मतलब राष्ट्रपति है, बनाए गए हैं। इनकी पार्टी का नाम क्या है? पीएपी, पाप। छः वर्ष का कार्यकाल होता है। भारतीय मूल के हैं और ये अर्थशास्त्री हैं। भारतीय मूल मतलब इनका जन्म हुआ था भारत में, लेकिन इन्होंने नागरिकता ले ली सिंगापुर की। अनीस दयाल दोस्तों संसद जो सुरक्षा चूक हुई थी 14 दिसंबर 2023 को, आप सबने भी देखा होगा, तो उसकी जो जांच है संसदीय सुरक्षा उल्लंघन समिति बनाई गई जांच के लिए, तो उसका अध्यक्ष किन्हें बनाया गया? अनीस दयाल को। ठीक है, अब दयाल आदमी को जो है अध्यक्ष बना दिया गया है तो ये दयालु हो जाएगा उन लोगों पर जिन्होंने उल्लंघन किया था, ऐसे याद रखिएगा। तो दयाल आदमी, दयाल आदमी को ही जो है वो अध्यक्ष बना दिया है। है कहावत है कि सैया कोतवाल तो डर काहे का, तो जब सैया इनका कोतवाल हो गया, दयालु हो गया, तो फिर इनको डर काहे का, ऐसे याद रखिएगा। Anish Dayal. Meena Kumari bank insurance, bank insurance मानदंडों की जांच करने के लिए जो समिति बनाई गई है उसका इनको अध्यक्ष बनाया है मीना कुमारी को। इरडा ने इस समिति का गठन किया है। इरडा आप लोग जान ही रहे हैं, insurance regulation development authority. Headquarter इसका हैदराबाद में है, ये भी आपसे खूब पूछा जाता है। और इसका गठन जो है वो 1999 में किया गया था। इंश्योरेंस का ये विनियामक निकाय है, याद रखिएगा। मीना कुमारी, आप लोगों ने देखा होगा कि जो पॉलिसी बेचने वाले होते हैं, बीमा पॉलिसी, वो गांव में जाते हैं और मीना, रीना जैसी जो सीधी सादी महिलाएं हैं उनको लंबी चौड़ी पढ़ा के जो है पॉलिसी होल्डर बना लेते हैं अपना। तो मीना कुमारी ऐसे ही याद रखिएगा। अनीश शाह, इंद्रमणि पांडे को देख लेते हैं, बिम्स्टेक के नए महासचिव बनाए गए हैं और इस पद पर पहुंचने वाले ये पहले भारतीय बने हैं। बिम्स्टेक का हेडक्वार्टर दोस्तों ढाका में है। ढाका कहाँ है? बांग्लादेश में। ठीक है, ढाका में जो मुद्रा चलती वो क्या है? टका। आपको बताया था टा और ढा दोनों को पास पास रखिएगा, दोनों भैया भैया हैं, तो इस तरह से याद रखिएगा कि टका राजधानी है कहाँ की? ढाका की। टका मुद्रा है कहाँ की? ढाका की। और ढाका राजधानी है कहाँ की? बांग्लादेश की। और वहीं पर बिम्स्टेक का हेडक्वार्टर भी है। अनीस शाह दोस्तों फिक्की का इनको नया अध्यक्ष बनाया गया है। एस के पांडा का इन्होंने स्थान लिया है। एस के मतलब शुभ्रकांत पांडा, महिंद्रा जो कंपनी है उसके ये सीईओ हैं। रामनाथ कोविंद जी को ओ एन ओ ई का अध्यक्ष, वन नेशन वन इलेक्शन जो कमेटी बनाई गई है उसका अध्यक्ष बनाया गया है। इस कमेटी में कितने सदस्य हैं, मेंबर्स हैं? तो आठ मेंबर्स हैं। कौन कौन से? एक तो अमित शाह हो गए, दूसरे हो गए अधीर रंजन चौधरी, जिन्होंने राष्ट्रपति के लिए कहा था कि राष्ट्रीय पत्नी होना चाहिए जब वो नियुक्त की गई थी, मुर्मू नियुक्त की गई थी तब विवाद में रहे थे। एन के सिंह दोस्तों वित्त आयोग के पूर्व अध्यक्ष, और जी एन आज़ाद का मतलब गुलाम नबी आज़ाद। तो ये कुछ मुख्य चर्चित नाम हैं, इनको जहन में डाले रखिएगा। पहली बैठक भी इसकी हो चुकी है 23 सितंबर 2023 को, कहाँ? नई दिल्ली में। अब देखिए यहाँ पर दो एक फैक्ट और तैयार हो रहा है, 23 सितंबर 2023, ऐसे ही आपको बताया था 23 नवंबर 2023, तो यहाँ भी 23 और यहाँ भी 23, यहाँ भी 23, यहाँ भी 23, लेकिन महीना है सितंबर। तो पहली बैठक कब हुई? 23 सितंबर 2023। और यहाँ पर क्या हुआ? यहाँ पर दोस्तों ब्रज महोत्सव आपको पिछली क्लास में बताया था, जो कि मथुरा में आयोजित हुआ। वहाँ पर मीराबाई की 525वीं जयंती मनाई गई, याद रखिएगा। और जहाँ पर मोदी जी ने पाँच रुपए का डाक टिकट और एक सिक्का भी जारी किया, कितने रुपए का? 525 रुपए का स्मारक सिक्का भी जारी किया। तो जिस क्रम की जयंती थी उसी क्रम का सिक्का जारी किया, उसी मूल्य का, लेकिन वो प्रचलन में नहीं रहेगा। और पीडीएफ के लिए टेलीग्राम चैनल है, इसको ज्वाइन कर लीजिएगा। Jitesh John J J insolvency and bankruptcy board of India का इनको निदेशक बनाया गया है। महेश चंद्रा दोस्तों एन सी ई आर टी आप सभी जानते हैं, पाठ्यक्रम में संशोधन हो रहा है, उस संशोधन की जांच पड़ताल करने के लिए एक समिति बनाई गई है, उसका अध्यक्ष किसे बनाया गया? महेश चंद्रा को। और बात करें एन सी ई आर टी की तो स्थापना 1961 में हुई थी, हेडक्वार्टर इसका दिल्ली में है। और ये दोस्तों शिक्षा मंत्रालय एजुकेशन मिनिस्ट्री के अधीन काम करती है। और इसके जो अध्यक्ष होते हैं एन सी ई आर टी के, तो वही जो मंत्री होते हैं एजुकेशन मिनिस्ट्री के, वही इसके अध्यक्ष होते हैं। वर्तमान में धर्मेंद्र प्रधान जी जो हैं इसके अध्यक्ष कहे जाएंगे। और दोस्तों सी बी एस ई का अध्यक्ष किसे बनाया गया है आपको पहले ही बता चुका हूँ, निधि छिब्बर को, एन सी, ये भी याद रखिएगा। तो इस तरह से दोस्तों हमने कई चीज़ों को जो है इकट्ठा समझने का, आसान तरीके से समझने का प्रयास किया है। यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा और कमेंट भी कीजिएगा। जो भी सुझाव हो, जो भी आपके मन में उद्गार पैदा हो रहे हों, उन सबको वहीं टीप दीजिएगा। धन्यवाद।